के मुखिया की करेंगे सीएम शिवराज सिंह चौहान आज पंचायतों, समितियों और प्रधानों को संबोधित करेंगे। सरपंचों को आज बड़ी सौगात मिल सकती है। दोपहर 12 बजे वर्चुअली ये संबोधन होगा, जिसके लिए सभी कलेक्टर्स को व्यवस्थाएँ पूरी करने के निर्देश दे दिए गए हैं। तो सीएम शिवराज सिंह चौहान आज पंचायतों, समितियों और प्रधानों को संबोधित करेंगे। माना जा रहा है कि संबोधन के दौरान कुछ बड़ी बातें सीएम शिवराज सिंह चौहान कर सकते हैं। सरपंचों को सौगात मिल सकती है। दोपहर 12 बजे वर्चुअली ये संवाद होगा, जिसमें सभी कलेक्टर्स को व्यवस्थाएँ पूरी करने के निर्देश दिए गए हैं। चलिए विस्तार से जानकारी लेंगे, संवाददाता आकर्ष शर्मा का रुख करेंगे, लाइव हमारे साथ जुड़े हुए हैं। आकर्ष, आज संबोधन होगा पंचायतों, समितियों, प्रधानों के साथ, क्या सौगात आज प्रदेश के मुखिया दे सकते हैं? क्या कुछ बड़ी बातें संबोधन के दौरान निकल कर आ सकती हैं?
जय, जिस तरीके से हम देख रहे हैं मध्य प्रदेश के तमाम पंच सरपंच हैं जो लगातार वित्तीय अधिकार जो उनसे छीने गए थे, उसके बाद से लगातार विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। हम देखें हैं कि कई बार वो राजधानी भोपाल पहुँचे हैं, बीजेपी कार्यालय में उन्होंने पदाधिकारियों से बातचीत की है, सीएम शिवराज सिंह चौहान से मुलाकात की, उन्होंने मांग भी की थी। उसके बाद बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष वी डी शर्मा से उन्होंने मुलाकात भी की थी और जो वित्तीय अधिकार उनसे छीने गए थे उनकी वो मांग कर रहे थे। क्योंकि हम देख रहे हैं कि दो हज़ार बीस मार्च दो हज़ार बीस में जो है पंच सरपंच का जो कार्यकाल था वो खत्म हो गया था, लेकिन उसके बाद जो पंचायतों का संचालन है उनके उन्हीं के उनको बढ़ाया गया था। पंच सरपंच ही जो है वित्तीय अधिकारों के साथ जो विकास कार्य है उस उसको आगे बढ़ा रहे थे। लेकिन जिस तरीके से त्रिसूत्री चुनाव का चुनाव की घोषणा हुई थी और आचार संहिता लगा दी गई थी, उस दौरान इनके जो अधिकार हैं वो छिन गए थे। लेकिन हमने जिस तरीके से देखा कि जब पंचायत चुनाव निरस्त हो गए उसके बाद जरूर एक आदेश सरकार की तरफ से निकाला गया चार जनवरी को, जिसमें फिर से जो वित्तीय अधिकार हैं और पंचायतों का संचालन है वो पंच सरपंचों को दे दिया गया। लेकिन 24 घंटे के बाद ही विरोध हुआ, क्योंकि ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले लोगों का ये कहना था कि करीब सात साल हो चुके हैं जब से पंचायतों का संचालन पूर्व पंच और सरपंच ही कर रहे हैं। ऐसे में जब पंचायतों की घोषणा हुई थी और लोग चुनाव लड़ रहे थे तो कहीं कहीं ना कहीं पूर्व से फिर सरपंचों को देने पर विरोध प्रदर्शन किया जा रहा था। यही कारण है कि सरकार ने फैसला पलट दिया था। लेकिन पूरे प्रदेश भर के पंच सरपंच एकजुट हुए और प्रदेश सरकार के खिलाफ प्रदर्शन की बात करी। और महत्वपूर्ण बात यह जया ये भी है कि सरकार असमंजस में थी कि ये जो अधिकार हैं वो दिए किसको जाए, क्योंकि हम देख रहे हैं एक महीने का समय होने वाला है। ऐसे में जो पंचायतों के विकास कार्य हैं वो पूरे रुके पड़े हैं। ऐसे में सरकार नहीं चाहती कि पंचायतों के विकास कार्य हों और जो ग्रामीण क्षेत्र में रहने वाले पूर्व सरपंच और पंच हों वो बाधा बने। यही कारण है कि आज सीएम शिवराज सिंह चौहान महत्वपूर्ण बैठक जो है पंच सरपंचों के साथ करने जा रहे हैं। वर्चुअली ये बैठक होगी, संवाद किया जाएगा। कहा यही जा रहा है कि जो वित्तीय अधिकार उनसे छीने गए हैं वो वित्तीय अधिकार मध्य प्रदेश के सीएम शिवराज सिंह चौहान वापस उनको दे सकते हैं और कह सकते हैं कि जो विकास कार्य हैं, जो विकास मध्य प्रदेश को हम आत्मनिर्भर मध्य प्रदेश की तरफ ले जा रहे हैं उसमें बाधा ना बने और आप लोग एकजुट होकर कार्य करें जब तक कि जो मध्य प्रदेश में पंचायतों के चुनाव नहीं हो जाते हैं। जया।
बिल्कुल, तो वित्तीय अधिकारों की मांग की जा रही है पंचायतों, समितियों, प्रधानों की ओर से, और आज मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान 12 बजे वर्चुअली संबोधित इन्हें करेंगे, बैठक होगी तो संभावना है कि इस बैठक में कुछ बड़ी बातें निकलकर सामने आ सकती है। धन्यवाद आपका आकर जानकारी साझा करने के लिए।